डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, लॉन्च हुआ NASA का PACE उपग्रह। हाल ही में SpaceX ने NASA के PACE उपग्रह को लॉन्च किया है। बता दें कि इस उपग्रह को SpaceX फाल्कन 9 रॉकेट से IST Cape Canaveral Space Force Station के स्पेस लॉन्च कॉम्प्लेक्स 40 से लॉन्च किया गया। लॉन्चिंग के कुछ समय बाद अंतरिक्ष यान रॉकेट के दूसरे चरण से अलग हो गया और अपनी सूर्य समकालिक कक्षा में प्रवेश कर गया। फाल्कन 9 रॉकेट के पहले चरण स्पेस फोर्स स्टेशन के लैंडिंग जोन एक पर उतरा, जिसने इस विशेष फाल्कन 9 रॉकेट के लिए चौथी उड़ान पूरी की। चलिए अब जानते हैं PACE के बारे में। इसका पूरा नाम Plankton Aerosol Cloud ocean Ecosystem है। यह उपग्रह वैज्ञानिकों को समझने में मदद करेगा कि जलवायु परिवर्तन समुद्री फाइटोप्लांकटन को कैसे प्रभावित कर रहा है। PACE हवा में धूल और धुएं जैसे कणों के बादलों के निर्माण के साथ-साथ ग्रह के गर्म होने और ठंडा होने पर पड़ने वाले प्रभाव को समझने में भी मदद करेगा। हालांकि मिशन को पहले 6 फरवरी को लॉन्च किया जाना था, लेकिन प्रतिकूल मौसम की स्थिति के कारण इसमें देरी हुई। PACE को सूर्यतुल्यकालिक कक्षा में स्थापित किया गया, जिसका अर्थ है कि यह हमेशा सूर्य के सापेक्ष एक ही स्थिति में समन्वित रहेगा। गौरतलब है कि फाइटोप्लांकटन, जिसे माइक्रो एल्गी भी कहा जाता है, महासागर के खाद्य जाल का आधार है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। PACE के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस उपग्रह को SpaceX फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया गया है। दो, यह जलवायु परिवर्तन संबंधी चुनौतियों को समझने में मदद करेगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।